Hello friends, welcome back my channel. आज के kitchen tips बहुत काम आने वाले हैं, तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहला टिप्स बहुत काम आएगा। ये वाला टिप्स ना हर घर में, हर किचन में काम आएगा, क्योंकि जब हम पास्ता मैगी उबालते हैं तो सबका एक ही प्रॉब्लम होता है कि वो स्टिकी होता है उबालने के बाद। तो यहाँ पर जब भी कोई भी पास्ता हो, चाउमीन हो या मैगी हो, उबालते हैं ना, उबालने के बाद एकदम ठंडा पानी से आपको वॉश कर लेना है। आप चाहे तो नल के नीचे लगा के इसे अच्छे से धो लीजिए और धोने के बाद इसमें एक चम्मच तेल मिला दीजिए। और आपको ना पहले वॉश करना है, उसके बाद ही तेल मिलाना है। आप ज़्यादा क्वांटिटी में है तो आप ज़्यादा डालिएगा, अगर कम है तो आप एक चम्मच डालिए और तेल को अच्छी तरीके से मिक्स कर दीजिए। फिर आप इसके जितनी देर बाद भी आप बनाएंगे ये बिल्कुल भी स्टिकी नहीं होगा और एकदम अच्छा रहेगा। तो है ना काम के टिप्स, इसे अपनाइएगा और एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला टिप्स भी बहुत काम आने वाला है। देखिए जब हम आटा को छानते हैं तो एक बार में ढेर सारा आटा ले लेते हैं ना, तो वो छनता नहीं है, फिर एक जगह थक्का होके रह जाता है। तो वहाँ पर आप एक गिलास या कटोरी का इस तरीके से यूज़ कीजिएगा, आटा आसानी से छन जाएगा और आटा इधर उधर ज़्यादा गिरेगा भी नहीं। तो है ना काम की, ज़रूर अपनाइएगा इसे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला टिप्स भी बहुत काम आने वाला है, क्योंकि हम यहाँ पे अपने पैसे को बहुत बचाएंगे। देखिए इस तरीके के घी का डब्बा, आजकल ना प्लास्टिक के डब्बे या फिर वो जो टीन वाले डब्बे आते हैं ना, वैसे नहीं आते, इस तरीके के गत्ते वाले डब्बे आते हैं और इसमें काफ़ी सारा घी लगा रहता है। हम क्या इसको खोलते तो नहीं है, बस इसको ज़बरदस्ती इसको बेलन से प्रेस करके निकाल लेते हैं, लेकिन फिर भी इसमें बहुत ज़्यादा घी लगा रहता है। आपको पहले थोड़ा सा इसे गर्म कर लीजिए, उसके बाद इसमें जितने सारे घी लगे हुए हैं वो हमें निकाल लेना है। उससे पहले आपको ऊपर का पोर्शन को कट कर लेना है इस तरीके से। और देखिए काटने के बाद कितना सारा इसमें से घी निकला है। अभी भी इसमें घी लगा हुआ है, तो हम क्या करेंगे, इसे अच्छे से काट लेंगे और इसके ऊपर आप चाहें तो आटा, सूखा आटा रख लीजिए या फिर जो आटा हम रोटी बनाने के लिए लगा के रखते हैं ना, वो इसके ऊपर रख के अच्छी तरीके से सारे घी को पोंछ लेंगे। तो बहुत ही इजी तरीके से ये जो हमारा डब्बा है ना, जो गत्ता है, पूरे अच्छे से साफ़ हो जाएगा। आप चाहें तो आटा यहाँ पे गूंदा हुआ आटा नहीं लेना चाहते तो आप ब्रेड में पोंछ लीजिए, उससे भी आपका जो है ना घी वेस्ट नहीं होगा, अच्छे से इसमें चिपक जाएगा। और इसके बाद आप रोटी पराठा बनाएंगे, बहुत अच्छा बन के तैयार होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए हम फ्रिज में एक बार में ढेर सारा सामान तो हम नहीं रख सकते। फ्रिज में आप कितना भी सामान कम रखिए हमेशा फुल ही दिखेगा। तो यहाँ पर आपको बढ़िया से एक टिप्स बता रही हूँ कि आप छोटे-छोटे डब्बे ना बना के इस तरीके की जो जिप लॉक बैग आती है वो ले लीजिए, या फिर इस तरीके की जो पॉलीथीन आती है उसमें रखिए और एक छोटा सा ट्रे रखिए, उसमें सारी चीज़ें रखिए और ऊपर ऊपर में इस तरीके से आपको ट्रांसपेरेंट ही जो पॉलीथीन है वो लेना है कि ताकि ये दिखे। आप इस तरीके से फ्रिज में स्टोर करके रखिए, कम स्पेस में भी ज़्यादा सामान रखी जाएगी। बहुत काम की ये टिप्स है, छोटा सा है लेकिन बहुत ज़्यादा काम आएगा, इसे अपनाइएगा ज़रूर। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला टिप्स भी यही है कि जब हम फ्रिज में कोई सामान रखते हैं तो इस तरीके से नींबू और मिर्ची को एक साथ रखते हैं, लेकिन नींबू मिर्ची कभी भी साथ में नहीं रखना चाहिए। नींबू मिर्ची नज़र उतारने के लिए हम यूज़ करते हैं, लेकिन कभी भी एक साथ डब्बे में मत रखिएगा, क्योंकि इससे ना हमारे घर में झगड़ा लड़ाई कलेश का डर रहता है। बहुत छोटा सा टिप्स है लेकिन बहुत काम आएगा। आगे से आप कभी भी नींबू मिर्ची को एक साथ मत रखिएगा। अगर आप मेरी बातों पर विश्वास नहीं है तो आप अपने घर में किसी से बड़े से पूछ लीजिएगा, वो कभी भी आपको मना ही करेंगे, कभी फ्रिज में नींबू मिर्ची एक साथ नहीं रखना चाहिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला टिप्स भी बहुत काम आएगा क्योंकि हम आज बनाएंगे परवल का भरता, परवल का चोखा, जो कि बिहार में बहुत ज़्यादा बनाया जाता है और काफ़ी टेस्टी भी लगता है। तो सबसे पहले परवल को बीच से कट लगा लेंगे। बिना कट लगाए इस तरीके से पकाएंगे तो ये फटने का डर रहेगा, फट करके इस आवाज़ आएगी। तो जब इस तरीके से पक जाए तो हम इसके छिलके जितना निकलेगा वो हम निकाल लेंगे। ज़बरदस्ती नहीं, जितने सारे छिलके नहीं निकालने कि ऐसा नहीं इसकी पूरी स्किन ही निकाल दीजिए, तो ऐसा नहीं करना। जितने इसके जले हुए पार्ट्स हैं ना वो हम निकाल देंगे इस तरीके से। और इसे आप चाहें तो धो सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे धोया नहीं है। और उसके बाद इसे हमें मसाल लेना है। और ये भरता बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। आप इसमें ना जो परवल है कच्चे कच्चे लीजिएगा, एकदम बीज वाले जो पक्के आते हैं वो मत लीजिएगा। कच्चे कच्चे बीज भी होने चाहिए, बिना बीज के भी अच्छे नहीं लगेंगे, तो पके मत लीजिएगा। अब इसमें नमक डालेंगे, हरा धनिया डालेंगे, हरी मिर्ची डालेंगे और इसमें ढेर सारा प्याज डालेंगे। और इसमें एक चीज़ और डालेंगे, कच्चा तेल। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। आप इस भरते को रोटी, पराठा या दाल चावल के साथ खाइएगा, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। एक बार ये वाली रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला टिप्स इस तरीके की मेटल की चूड़ी चूड़ियों को लेकर है। देखिए इस तरीके की मेटल की जो चूड़ियाँ होती है ना, थोड़े टाइम में टेढ़ी मेढ़ी सी हो जाती है, क्योंकि ये काफ़ी पतले होते हैं तो इसकी शेप थोड़ी सी इधर उधर हो जाती है। तो उसके लिए आपको ग्लास के अंदर इस तरीके से डाल लेना है। बस पीछे की तरफ गिलास को उल्टा कर लीजिए। आप इस तरीके से जितनी सारी आपकी मेटल की चूड़ियाँ हैं ना, इसके अंदर डाल के थोड़ा सा आपको प्रेस करना है, नीचे की तरफ ले जाइएगा और जहाँ इसका ख़त्म होगा, आ, मतलब इसकी साइज़ लेवल ख़त्म हो जाएगा, वहाँ तक आपको लेके जाना है। और हल्का हल्का प्रेस करिएगा, एकदम चूड़ी की साइज़ सही हो जाएगी, एकदम गोल हो जाएंगे। और अगला टिप्स है, देखिए इस तरीके की जो बैग होते हैं हैंगर में लगा के जो हम बहुत सारी चीज़ें रख सकते हैं, तो इसे भी लटकाने के लिए आप चाहें तो दीवार पे भी लटका सकते हैं इसमें हैंगर लगा के। और ईजिली ये वाला जो हैंगर है ना, जो ये बैग है, आपको कहीं भी ऑनलाइन मिल जाएगा, आजकल तो दुकानों पे भी मिलने लगा है। तो इस तरीके से इसमें हैंगर डाल डालकर इसे कवर्ड के गेट में लगा देंगे। देखिए यहाँ पे मैंने एक कांटा लगा रखा है और आप चाहें तो इसे वॉल पे भी लगा सकते हैं, लेकिन वॉल पे ना ये दिखेगा और फिर धूल मिट्टी होगा, बहुत जल्दी गंदा भी हो जाता है। तो कबर्ड के अंदर रहेगा। जब भी आपको साड़ी वगैरह पहननी हो तो साड़ी के साथ साथ यहाँ पे मैचिंग ज्वेलरी भी रखिए, जो सामने दिखेगा एकदम ट्रांसपेरेंट है। और इसके पीछे भी आप चेन वगैरह अपने जो भी गले का मंगलसूत्र वगैरह पीछे रख सकते हैं। जो भी आपकी चीज़ें हैं ना इसके पॉकेट में रखिए, बहुत ही ज़्यादा यूजफुल टिप्स है, इसे अपनाइएगा ज़रूर। अगर आपके पास इस तरीके का है तो आप इसे अपने कबर्ड के गेट में एक छोटा सा कांटा लगा के लगाइएगा और इससे आपका गेट जो है ना बंद हो जाएगा, ऐसा नहीं है कि गेट बंद नहीं होगा। तो ये थे आज के छोटे छोटे kitchen tips. पसंद आते हैं तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। कौन से टिप्स अच्छी लगी कमेंट करके जरूर।